Hello friend, welcome to my YouTube channel Prashant education hub. दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा अप्लाइड मैथमेटिक्स, जिसमें हम Differentiation के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है दोस्तों। ठीक है, तो जैसे दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता होगा कि dseu जैसे एग्जाम जो लेता है तो कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कैसे हैं दोस्तों आपके एमसीक्यू बेस आएंगे और कुछ क्या होंगे दोस्तों आपको सॉल्व करना होगा। ठीक है, तो ये एक चीज याद रख एक चीज याद रखना दोस्तों, ठीक है, कि जो सॉल्व करना होता है वो जनरली क्वेश्चन थोड़ा सा टफ होता है जनरली एमसीक्यू से। ठीक है दोस्तों, तो उस पर थोड़ा सा ज्यादा हमारा फोकस रहेगा। ठीक है, और आने वाले जो वीडियो होगा दोस्तों उसके अंदर मैं थोड़े और Differentiation के क्वेश्चन करवाऊंगा जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। ठीक है दोस्तों, ये जनरली उन बच्चों के लिए है दोस्तों जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है अभी तक। ठीक है, अगर जो आपका बेसिक क्लियर नहीं है Differentiation में दोस्तों तो आप इस वीडियो को देख सकते हो। ठीक है, क्योंकि इसमें जो बेसिक से लेके मैं थोड़ा एडवांस क्वेश्चन तक आपको इस वीडियो में मैं करवाने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं जो आपका जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है। ठीक है, देखिए सबसे पहले क्या बोला गया, इसमें आपको डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। ठीक है, इस ये हमें दे रखा है यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों, जो भी आपको फंक्शन दे रखा होगा जिसको डिफ्रेंशिएट करना होगा उसको सबसे पहले क्या करिए, बराबर y के बराबर मान लीजिए। तो y बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, e की पावर x अपॉन में क्या है हमारे पास ये sin x। ठीक है, जैसे कि अगर जो आपने प्रीवियस वीडियो देखा होगा दोस्तों तो इसमें कौन सा डिवाइड वाला रूल लगेगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ पे क्या लिखेंगे, differentiate with respect to x। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, dy by D x हो जाएगा और इक्वल टू डिवाइड में है तो ये बाहर जो नीचे वाला डिनोमिनेटर होता है दोस्तों वो बाहर आ जाएगा, यानी क्या हो जाएगा हमारे पास ये साइन एक्स डी ई की power x upon d x हो जाएगा, यहाँ पे माइनस आ जाएगा, ई की पावर x बाहर आ जाएगा और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों साइन एक्स आ जाएगा अपॉन में x, और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों साइन एक्स का क्या आएगा होल स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, जैसे कि दोस्तों आप सभी ने प्रीवियस वीडियो में देखा होगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों साइन एक्स आ जाएगा, ई की पावर x है तो ई की पावर x का डेरिवेटिव ई की पावर x ही होता है, माइनस में ई की पावर x हो जाएगा, साइन एक्स है, साइन एक्स का क्या हो जाएगा दोस्तों कॉस एक्स हो जाएगा। ठीक है, और अपॉन में क्या हो जाएगा यहाँ पे साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ से क्या होगा दोस्तों, e की पावर x कॉमन आ जाएगा, e की पावर x कॉमन आ गया और यहाँ पे क्या हो गया दोस्तों साइन एक्स माइनस में कॉस एक्स अपॉन में क्या बच जाएगा दोस्तों हमारे पास साइन स्क्वायर एक्स। ठीक है, तो देखिए इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, ये क्या होगा हमारा इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आई होप दोस्तों आपको ये सही से समझ में आया होगा। ठीक है, e की पावर x के जो क्वेश्चन है दोस्तों थोड़े से इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि ये एग्जाम में जनरली ज्यादा पूछा जाता है। ठीक है, चलिए तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, differentiate with respect to x। इसे भी हमें डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। हमें फंक्शन क्या दे रखा है, हम इसको y के बराबर मानते हैं, y बराबर क्या दे रखा है, e की पावर साइन इनवर्स x दे रखा है। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं कि दोस्तों With respect to x क्या करेंगे हम इसको डेरिवेट करेंगे, ठीक है। तो जब with respect to x derivate करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, d y by d x हो जाएगा हमारा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अगर जो आपने कभी भी, मैं जब आपको बताता हूं कि e की पावर x को हम डेरिवेट करेंगे तो क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे जो सबसे पहले जो पावर है वो e की पावर x तो e की पावर x ही आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। और फिर चेन रूल के हिसाब से क्या होता है दोस्तों, जो e की पावर जितना होता है वो भी क्या होता है, डेरिवेट होता है, ठीक है। तो जितने भी है दोस्तों, जैसे कि साइन इनवर्स x हो गया, tan इनवर्स x हो गया, ठीक है, कॉस इनवर्स x हो गया, तो इन सभी क्या करिए दोस्तों, जितने डेरिवेटिव क्या होता है वो भी याद कर लीजिए, ठीक है। जैसे कि अगर जो मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे जो साइन इनवर्स x का जो डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है, वन अपॉन में अंडर रूट वन माइनस में एक्स स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसका डेरिवेटिव क्या होगा। अगर जो मैं यहाँ पे लिखूं तो ये तो देखिए दोस्तों, ऐसे d की e की पावर क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स x अपॉन में dx आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, e की पावर e की पावर साइन इनवर्स x आ जाएगा, और यहाँ पे फिर से अगेन चेन रूल को हिसाब से क्या होगा दोस्तों, साइन इनवर्स x को भी dx रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो हमारा जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, e की power sine inverse x upon में क्या बन जाएगा, अंडर रूट वन माइनस में एक्स स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। चलिए तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब हमें क्या है, हमें डिफरेंशिएट करना है। क्या हमें क्या दे रखा है, यहाँ से दे रखा है दोस्तों e की पावर x से e की पावर फाइव तक हमें Differentiation करना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, अगर जो मैं इसको लिखूंगा तो e की पावर x हो जाएगा, प्लस e की पावर x की पावर टू हो जाएगा, प्लस e की पावर x की पावर थ्री हो जाएगा, प्लस e की पावर x की पावर फोर हो जाएगा, और e की पावर क्या हो जाएगा, x की पावर फाइव हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया। अभी मैंने आपको बताया था कि अगर जो e की पावर x है और उसको dx के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो e की पावर x हो जाएगा, और फिर अगेन जो भी पावर हो e का उसको भी डिफरेंशिएट करेंगे उसे साथ में, ठीक है दोस्तों। तो देखिए अगर जो मैं यहाँ पे लिखूं d e की power x upon d x हो जाएगा, प्लस में d e की पावर x की power two upon d x हो जाएगा, प्लस d e की पावर x की power three upon d x plus d e की पावर x की power four upon d x plus क्या आ जाएगा दोस्तों, d e की पावर x की पावर फाइव अपॉन में डी एक्स ही आ जाएगा, ठीक है। अब इसको डिफरेंशिएट करेंगे, e की पावर x तो e की पावर x हो जाएगा और d x upon d x cut के वन आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देखिए क्या आ जाएगा, e की पावर x की पावर टू आ जाएगा, लेकिन अभी क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे d x square upon में डी एक्स भी होगा, ठीक है, प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, ई एक्स की पावर थ्री तो ऐसे आ जाएगा दोस्तों, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, डी एक्स की पावर थ्री अपॉन में डी एक्स आ जाएगा, प्लस ई एक्स की पावर फोर और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, डी एक्स की पावर फोर अपॉन में डी एक्स हो जाएगा, प्लस ई एक्स की पावर फाइव और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, ई एक्स की पावर फाइव अपॉन में डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर जो मैं इसको लिखूंगा तो क्या आ जाएगा दोस्तों, e की पावर x तो ऐसे आ जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर को डिफरेंशिएट करेंगे तो टू एक्स आ जाएगा, टू एक्स ई की पावर x का स्क्वायर आ जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या आएगा थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन में क्या आ जाएगा ई एक्स की पावर थ्री आ जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या आएगा फोर एक्स का क्यूब आ जाएगा और ई एक्स की पावर क्या आएगा फोर आ जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों फाइव एक्स की पावर क्या आ जाएगा दोस्तों फोर आ जाएगा और ई की पावर एक्स की पावर क्या आ जाएगा हमारे पास ये फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या आ गया दोस्तों, इसको डिफ्रेंशिएट करके क्या आ गया हमारे पास इसका आंसर आ गया, ठीक है। तो जनरली दोस्तों ये आपको एमसीक्यूज में तो नहीं दिखेगा, ठीक है, ये आपको सॉल्व करने वाले क्वेश्चन में आपको एक दो नंबर या तीन नंबर में आपको क्या होगा दोस्तों ये दिख जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, differentiate with respect to x. इसे भी हमें डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो देखिए दोस्तों लॉग का थोड़ा सा देखिए, जो भी आपको लॉग एक्स दे रखा हो तो जब भी डिफ्रेंशिएट करोगे तो जितना भी होगा दोस्तों, जितना भी जो भी हो उसका एंगल क्या होता है वन अपॉन में आ जाएगा, ठीक है। जो भी लॉग का एंगल होगा वो वन अपॉन में आ जाएगा, फिर एंगल भी क्या होगा वापस डिफ्रेंशिएट होगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए इसका देखते हैं हमारा क्या आएगा। देखिए y बराबर में क्या दे रखा है लॉग, और यहाँ पे क्या रखा है लॉग x, इसका एंगल है, ठीक है। अगर हम इसको लिखे कि differentiate with respect to x हमें करना है इसे, तो क्या आ जाएगा दोस्तों d y by d x आ जाएगा, और यहाँ पे वन अपॉन में लॉग का एंगल क्या है लॉग एक्स है, ठीक है। अब ये लॉग एक्स को अगेन डिफ्रेंशिएट करोगे दोस्तों तो क्या आ जाएगा वन अपॉन में एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो d y by d x क्या आ जाएगा दोस्तों वन अपॉन में एक्स लॉग क्या आ जाएगा एक्स क्या आएगा इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है वन अपॉन में एक्स, जो भी एंगल है वो क्या आएगा वन अपॉन में आ जाएगा, फिर एंगल भी डेरिवेट होगा दोस्तों। तो यहाँ पे भी देखिए लॉग है, लॉग क्या है वन अपॉन में लॉग एक्स आ गया, और फिर इसका एंगल डेरिवेट हुआ एक्स, तो वन अपॉन में एक्स आ गया, तो वन अपॉन में एक्स लॉग एक्स आ गया, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, डिफ्रेंशिएट करना है हमें, ठीक है। कॉस का एंगल क्या दिया गया दोस्तों लॉग एक्स प्लस ई की पावर एक्स, ठीक है, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स हमें करना है। तो हमें हम लिखते हैं y, y बराबर क्या दे रखा है कॉस यहाँ पे लॉग एक्स प्लस में ई की पावर एक्स, ठीक है। यहाँ पे लिख लेते हैं दोस्तों differentiate with respect to x. तो यहाँ पे क्या होगा d y by d x, cos x का अगर डेरिवेटिव करेंगे दोस्तों तो क्या आता है हमारे पास माइनस में साइन एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा माइनस में क्या आ जाएगा लॉग एक्स प्लस में ई की पावर एक्स, ठीक है। अब देखिए दोस्तों जो इसका एंगल है, जो भी फंक्शन का एंगल है वो भी डिफ्रेंशिएट होगा। तो अगर जो फंक्शन अगर लॉग एक्स को डेरिवेट करेंगे दोस्तों तो कुछ इस तरीके से आ जाएगा वन अपॉन एक्स आ जाएगा, और ई की पावर एक्स को जब डेरिवेट करोगे तो ई की पावर एक्स ई आ जाएगा, ठीक है। तो जो हमारा आंसर होगा कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। D y by d x equal to में यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि वन प्लस में ई की पावर एक्स अपॉन एक्स, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों माइनस में sine log x plus e की पावर एक्स, ठीक है। इस हिसाब से क्या होगा आपका डेरिवेट हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, d y by d x निकालना, हमें एक इक्वेशन दे रखा है, इस इक्वेशन से d y by d x हम यहाँ पे निकालेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इक्वेशन को लिख लेते हैं। हमारा इक्वेशन क्या है, एक्स का क्यूब प्लस में एक्स स्क्वायर वाई प्लस में प्लस में एक्स वाई का स्क्वायर प्लस में वाई का क्यूब इक्वल टू में एटी वन है, ठीक है। अब हम यहाँ पे लिखते हैं कि दोस्तों differentiate with respect to x, ठीक है, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, अगर एक्स के रिस्पेक्ट में एक्स क्यूब का डिफरेंशिएट करोगे तो थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा, प्लस यहाँ पे दो फंक्शन हो गए तो यहाँ पे क्या आएगा, प्रोडक्ट रूल लग जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर जो आपको y को अगर जो आप y को बाहर रखते हो एक्स स्क्वायर को डिफरेंशिएट करोगे तो क्या आएगा, टू एक्स आ जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, अगर जो आप टू एक्स स्क्वायर को बाहर रखोगे तो यहाँ पे d y by d x आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या आ जाएगा, एक्स वाई को डिफरेंशिएट करोगे, अगर जो वाई स्क्वायर यहीं रख दो और एक्स को डिफरेंशिएट करोगे तो वन आ जाएगा, प्लस में एक्स को बाहर रखोगे और वाई को डिफरेंशिएट करोगे तो टू वाई तो आ जाएगा और आपका d y by d x भी आ जाएगा, ठीक है। प्लस वाई क्यूब को करोगे तो थ्री वाई स्क्वायर आ जाएगा और d y by d x भी आ जाएगा, इक्वल टू में ये क्या है, कांस्टेंट नंबर है, कांस्टेंट नंबर का Differentiation जीरो होता है, ठीक है। अब आप देखो दोस्तों जो भी आपका d y by d x है उसको इधर ही छोड़ दो और जो नंबर है उनको उधर भेज दो, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा जाएगा वो देखो d y by d x को कॉमन ले लो, d y by d x, तो यहाँ पे क्या बच रहा है दोस्तों, हमारे पास ये बच रहा है एक्स का स्क्वायर बच रहा है, प्लस में क्या बच रहा है टू एक्स वाई बच रहा है, प्लस थ्री वाई का स्क्वायर बच रहा है, ठीक है। और इधर क्या जाएगा दोस्तों, यहाँ पे जाएगा माइनस में थ्री एक्स का स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे कॉमन ले लेता हूँ माइनस को, सबकी प्लस में तो सब इधर माइनस में ही जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आ जाएगा प्लस में टू एक्स वाई आ जाएगा और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, प्लस में वाई का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। और d y by d x की जो वैल्यू बनेगी वो क्या बन जाएगा दोस्तों, माइनस में three x square plus two x y plus y square upon में एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स वाई प्लस में थ्री वाई का स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या होगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज इसमें हो जाएंगे कि बोलेंगे सर इसमें तो y भी दे रखा है और x भी दे रखा है, तो हम dy by D x ऐसे निकालेंगे। तो I hope आपको ये देखोगे तो आपको ये समझ में आएगा कि हाँ भाई dy by D x इस तरीके से आएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्या है दोस्तों, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन y बराबर में sine inverse two x under root में क्या है वन माइनस में एक्स स्क्वायर दे रखा है, ठीक है। देखिए जब भी आपको इस तरीके से क्वेश्चन दिखे तो आपको लेट करना होगा, ठीक है। अगर जो x बराबर आप लेट कर लो, x बराबर मान लो आपको साइन ए मान लिया, x बराबर क्या लेट मान लिया मैंने साइन ए, तो a बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, साइन इनवर्स x हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए तो y बराबर क्या आ जाएगा, यहाँ पे लेट लिख लो, ठीक है। y बराबर क्या आ जाएगा, यहाँ पे साइन इनवर्स आ जाएगा, ठीक है, साइन इनवर्स, और यहाँ पे टू इंटू में क्या आ जाएगा साइन ए हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, साइन ए, और यहाँ पे वन माइनस में क्या हो जाएगा, यहाँ पे साइन स्क्वायर ए हो जाएगा, ठीक है, ये बन गया। और y बराबर में क्या होता है साइन इनवर्स, और यहाँ पे टू इंटू में साइन ए होगा, और ये क्या हो जाएगा दोस्तों, इंटू में कॉस ए हो जाएगा, ठीक है। अगर जो आपको समझ में आ रहा है कॉस ए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, नहीं आ रहा तो मैं बता देता हूँ, साइन स्क्वायर ए प्लस में cos square A equal to में वन होता है। अगर जो आपको साइन स्क्वायर ए लिखना है तो वन माइनस में नहीं सॉरी कॉस स्क्वायर ए लिखना है तो आप वन माइनस में साइन स्क्वायर ए बोल सकते हो। अगर जो कॉस ए लिखना है तो अंडर रूट में वन माइनस में साइन स्क्वायर ए हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो y बराबर क्या बन जाएगा, साइन इनवर्स इक्वल, देखिए यहाँ पे ये क्या बन गया, एक फार्मूला बन गया। आपने पढ़ा हुआ है दोस्तों साइन टू ए का फॉर्मूला क्या होता है, two time sine A cos A, ठीक है, यही फॉर्मूला बन गया यहाँ पे। तो यहाँ बोल सकता हूं मैं, यहाँ पे क्या बोल सकता हूँ, साइन टू ए, ठीक है। और ध्यान रखिए दोस्तों, अगर जो कभी भी कोई भी फंक्शन इनवर्स में हो और सेम फंक्शन आ जाए, जैसे कि साइन एक्स आ जाए, तो इसका जो होगा दोस्तों वो क्या आएगा, एक्स आएगा, ठीक है, यानी कि एंगल क्या होगा उसका आंसर हो जाएगा। तो y बराबर कितना आ जाएगा, टू ए आ जाएगा। A की वैल्यू क्या है, साइन इनवर्स है, y बराबर में टू और यहाँ पे क्या आएगा, साइन इनवर्स एक्स। अब अगर जो इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो d y by d x के रिस्पेक्ट में, तो आपको पता है टू तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, और साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, मैंने बताया था वन माइनस में एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आएगा कि Differentiation टू अपॉन में क्या आ जाएगा, वन माइनस में एक्स स्क्वायर, इसका Differentiation हो जाएगा, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर में क्या गया, ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हमें यहाँ पे भी d y by d x find करना है, लेकिन हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, फंक्शन दे रखा है, ठीक है। तो हम फंक्शन लिख लेते हैं, क्या है हमारे पास, साइन स्क्वायर एक्स प्लस में क्या दे रखा है, cos square y equal to में वन, ठीक है। अगर जो हम इसको डिफ्रेंशिएट करें, differentiate with respect to x, ठीक है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, d sine square upon d x plus क्या आ जाएगा, डी यहाँ पे क्या आएगा, cos square y upon d x equal to में डी वन अपॉन एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पावर है, तो पावर यहाँ पे क्या आएगा, टू टाइम साइन एक्स आ जाएगा, और यहाँ पे फिर से क्या होगा, साइन एक्स भी क्या होगा, डिफ्रेंशिएट होगा डी एक्स प्लस यहाँ पे आएगा टू टाइम कॉस वाई आ जाएगा, और यहाँ नीचे जो बेस है वो भी डिफ्रेंशिएट होगा, यानी कि डी यहाँ पे कॉस वाई अपॉन में डी एक्स हो जाएगा। और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे एंगल भी डिफ्रेंशिएट होगा d y by d x, और ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट का Differentiation जीरो होता है। अब यहाँ पे देखो क्या आ जाएगा दोस्तों, टू टाइम साइन एक्स है, यहाँ पे क्या होगा, साइन एक्स क्या हो जाएगा, यहाँ पे कॉस एक्स आ जाएगा plus two time cos y है, कॉस वाई का Differentiation माइनस में क्या आएगा, साइन वाई आ जाएगा, और यहाँ पे d y by d x ऐसे ही रहेगा इक्वल टू जीरो। अब देखो दोस्तों, अभी मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था साइन टू ए का, क्या होता है, two time sine A cos A, ठीक है। यहाँ भी देखो सेम बन रहा है, तो इसको बोल सकता हूँ टू टाइम, नहीं क्या बोल सकता हूँ, साइन टू एक्स बोल सकता हूँ माइनस में, क्योंकि ये माइनस आ गया, तो माइनस में क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आ जाएगा sine two y d y by d x equal to में जीरो, माइनस का इधर किसमें आएगा, प्लस में आ जाएगा, यानी कि हमारा जो होगा sine two x equal to में साइन।
two y d y by d x, ठीक है। तो यहाँ पे जो बनेगा दोस्तों क्या बनेगा, d y by d x equal to में साइन टू एक्स अपॉन में साइन टू वाई, ठीक है। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा किस तरीके से ये क्वेश्चन हुआ, ठीक है। अगर जो आपको कोई भी डाउट रहता है दोस्तों तो जरूर कमेंट में बताओ, ठीक है। जो भी निदान होगा दोस्तों आपके डाउट का वो बताया जाएगा। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चन है दोस्तों ये क्या है, फंक्शन की पावर फंक्शन है, ठीक है। जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन दिख जाए फंक्शन की पावर फंक्शन, तो ये क्वेश्चन जनरली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये आपका पांच मार्क्स से कम में नहीं आएगा, ठीक है। देखिए क्या है हमारे पास, यहाँ पे दिया गया y इक्वल टू में log x cos x, ठीक है। अगर जो आपको फंक्शन की फंक्शन की पावर फंक्शन दिख जाए तो log के बिना नहीं होगा। अब यहाँ पर सबसे पहला स्टेप क्या करेंगे, taking log both side, taking log both side, दोनों तरफ क्या लेंगे हम, log लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, log y हो जाएगा इक्वल टू में क्या हो जाएगा log, यहाँ पे log x की पावर क्या हो जाएगा cos x, ठीक है। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि आपको पता है अगर जो log x की पावर टू की पावर टू कर दूं तो ये पावर क्या होता है, इस साइड में आ जाता है, पावर आगे आ जाता है, यानी कि टू log टू होता है, ठीक है। इस पता है आपको, तो इसीलिए हम log लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारे पास ये आ जाएगा log y इक्वल टू में यहाँ पे क्या हो जाएगा cos x हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा log, और log का एंगल क्या होगा log x हो गया, ठीक है। इसीलिए हमने लिया। अब क्या करेंगे, इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू x, ठीक है, differentiate with respect to x। तो अब जब इसको डिफ्रेंशिएट करो इससे एंगल वन अपॉन वाई आ जाएगा, और यहाँ पे क्या होगा d y by d x हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो दोस्तों log x को तो यहीं रख दो, log यहाँ पे log x आ जाएगा, cos x को डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या आ जाएगा माइनस में sin x आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों प्लस आ जाएगा। अब यहाँ पे cos x बाहर रहेगा और log x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वन अपॉन में क्या होगा log x हो जाएगा, और यहाँ पे क्या आएगा वन अपॉन में x आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हुआ दोस्तों हमारे डिफ्रेंशिएट हो गया। तो अब देखिए अगर जो मैं इसको लिखना चाहूँ तो ये बोल सकता हूँ d y by d x equal to में क्या हो, क्या हो जाएगा दोस्तों हमारे पास ये y cos x log x, यहाँ पे x log x minus में sin x log क्या हो जाएगा दोस्तों x हो जाएगा, ठीक है। ये अब y की वैल्यू लिख दो तो d y by d x equal to में यहाँ पे क्या हो जाएगा log x की पावर cos x, यहाँ पे cos x अपॉन में x log x माइनस में sin x लॉग और यहाँ पे क्या आएगा, लॉग एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे आपके आपको बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। आप मान लो लॉग एक्स की पावर साइन एक्स मान लो, ये ट्राई कर लो, लॉग एक्स की पावर क्या मान लो, टेन एक्स मान लो, ये ट्राई कर लो, ठीक है। तो आप जब इस टाइप के क्वेश्चन करोगे दोस्तों तो आपका कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है, और आप इजीली क्या करोगे दोस्तों, एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे, ठीक है। दोस्तों आप सभी का वीडियो पे व्यूज बहुत ज्यादा कम रहता है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों में जरूर शेयर करो, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके दोस्तों के लिए इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चों को पता नहीं होता डिप्लोमा में किस तरीके से पढ़ना है, ठीक है। अगर जो आपको ये फ्री में चीजें मिल रही है तो इसका यूज अच्छे तरीके से करो दोस्तों। मैं दोस्तों एक वीडियो को डालने में बहुत ज्यादा मेहनत तो लगती है, ठीक है, लेकिन दोस्तों जब आपका कोई रिस्पॉन्स नहीं आता तो मेरे को वीडियो डालने में भी अच्छा नहीं लगता, ठीक है। इसलिए मेरे वीडियो जनरली दोस्तों लेट लेट आती है। अगर जो आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो मैं बहुत जल्दी आपको वीडियो डालूंगा और आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा वो हेल्पफुल होगा, ठीक है। अगर कोई भी डाउट हो दोस्तों तो आप टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। आपकी जो, जो भी मैं मदद कर सकता हूँ दोस्तों वो मैं करूंगा टिल एग्जाम, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।